mutual fund में इन्वेस्टमेंट करने वाले रिटेल इन्वेस्टर्स के बीच में कुछ समय पहले से दो फंड जो कि बहुत ज़्यादा पॉपुलर था, पहला HDFC defence fund और दूसरा Motilal Oswal का हाल ही में पिछले एक महीने से लॉन्च हुआ डिफेंस इंडेक्स फंड। अब इन दोनों फंड के बारे में डिटेल में बात करेंगे क्योंकि रिटेल इन्वेस्टर्स इस ट्रैप में फंस चुके हैं। पिछले एक महीने से अगर आप देखेंगे तो ये दोनों फंड परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं और निगेटिव में रिटर्न दे रहे हैं। अगर आप एक रिटेल इन्वेस्टर हैं तो किस प्रकार से इन सभी चीज़ों से बच सकते हैं, और अगर आप एक फ्रेश इन्वेस्टर हैं तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा कि ऐसे thematic या फिर ऐसे फंड से क्यों आपको बच करके रहना चाहिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं FinoBit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। ये फंड अगर मैं आपको दिखाने की कोशिश करूं तो बहुत पुराना नहीं है। आप अपने स्क्रीन पर देखिए, मैं कर्सर रख करके दिखाने की कोशिश करता हूँ। 2023 में मई में ये फंड लॉन्च हुआ था, यानी कि मोटा मोटी एक साल पुराना ही ये फंड आप केवल मान सकते हैं। और इस एक साल में इस फंड ने जो रिटर्न दिया है आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, 105% का एनुअलाइज्ड रिटर्न दिया है। यानी एक साल पहले अगर किसी ने यहाँ पर पैसे लगाए होते तो उसका पैसा एक साल में ही डबल हो जाता। जब इस प्रकार के रिटेल इन्वेस्टर किसी भी mutual fund से रिटर्न देखता है तो बिना सोचे समझे वो इस प्रकार के एक तरीके से mutual fund में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर देता है। लेकिन इस प्रकार की जो इन्वेस्टमेंट होती है वो बहुत ज़्यादा रिस्क के साथ आती है, क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये जो mutual fund है वो sectoral और thematic mutual fund है। sectoral या फिर thematic क्या होता है, जैसे मान लीजिए कि हेल्थ सेक्टर हो गया, इसके अलावा इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर सेक्टर हो गया, इसके अलावा बैंकिंग सेक्टर हो गया, तो ये सभी अलग अलग सेक्टर हैं। तो अगर आप इस प्रकार के mutual fund में पैसा डालते हैं तो आपका पैसा केवल उसी प्रकार की कंपनी में इन्वेस्ट किया जा सकता है जो कि डिफेंस से जुड़ी हुई हो। अगर मैं आपको दिखाऊं इनकी होल्डिंग्स तो आप अपने स्क्रीन पर देखिएगा, इनकी होल्डिंग जो है वो टोटल 21 कंपनीज में इनकी होल्डिंग है। और सभी कंपनीज जो हैं, जैसे HAL देख सकते हैं, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स देख सकते हैं, एस्ट्रा माइक्रोवेव देख सकते हैं, और भी देख सकते हैं, सोलर इंडस्ट्रीज़ देख सकते हैं, BEML देख सकते हैं। ये सारी जो कंपनीज हैं वो कहीं ना कहीं डिफेंस से जुड़ी हुई हैं, जो कि डिफेंस से एसोसिएटेड जो भी इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं या तो उनके मैन्युफैक्चरिंग करती है या फिर उनसे संबंधित सर्विसेज प्रोवाइड करती है। यानी कि सीधे तरीके से आप समझ लीजिए कि जो भी आपका पैसा इन्वेस्ट हो रहा है वो सिर्फ और सिर्फ डिफेंस ओरिएंटेड जो स्टॉक्स हैं उसमें आपका पैसा इन्वेस्ट हो रहा है। अब यहाँ पर प्रॉब्लम यह है कि आप इस सेक्टर या फिर इस पर्टिकुलर sectoral fund में जब आप इन्वेस्ट करते हैं तो जो फंड मैनेजर होता है वो लिमिट हो जाता है कि आपके पैसे को इसके बियॉन्ड नहीं ले जा सकता। अब मजबूरी ये है कि भले ये कंपनी परफॉर्म करे या ना करे, आपका पैसा इसी में इन्वेस्ट करने की मजबूरी हो जाती है फंड मैनेजर के ऊपर। और जब ये परफॉर्म नहीं करेगा तो ओवरऑल आपका जो रिटर्न है वो कहीं ना कहीं प्रभावित करेगा, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं HAL में इनकी होल्डिंग 22% के आसपास है, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स में देख सकते हैं इनकी होल्डिंग लगभग 22% के आसपास है। तो केवल ये दो स्टॉक मिला करके ही आपका जो टोटल इन्वेस्टमेंट है उसका 44% यहाँ पर इन दो कंपनी के स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट हो रहा है। अब मान लीजिए कि ये दोनों कंपनी परफॉर्म नहीं कर रही है तो जाहिर सी बात है आपका ओवरऑल जो परफॉर्मेंस है वो डिस्टर्ब होगा और कहीं ना कहीं उसी का असर यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि ये जो पिछले एक महीने से इनका जो रिटर्न है वो निगेटिव में जा रहा है। मैं अगर आपको यहाँ पर दिखाने की कोशिश करूँ, एक महीना मैंने यहाँ पर सेलेक्ट किया और अब आप देख पा रहे होंगे एक महीने में लगभग साढ़े तीन परसेंट निगेटिव रिटर्न ये दे रहा है। तो यहाँ पर देखिए दो चीज़ें हो सकती हैं। पहला तो जिस तरीके से एक साल में इसने रिटर्न दिया है, अब यहाँ पर रिटेल इन्वेस्टर्स को संभालने की ज़रूरत थी समय रहते। अब यहाँ पर मैं कुछ टेक्निकल डेटा अगर आपको दिखाने की कोशिश करूँ तो इक्विटी में इनका होल्डिंग पंचानवे परसेंट के आसपास है और कैश में इनका होल्डिंग लगभग पाँच परसेंट के आसपास है। यहाँ पर देखिए टेक्निकल डाटा भी हमें यहाँ पर सतर्क करने के लिए बोल रहा था। यहाँ पर आप देख सकते हैं पीई रेशियो इनका संतावन को भी क्रॉस कर चुका है। यहाँ से आप समझ सकते हैं कि जो ये फंड्स थे ये कितने ओवर वैल्यूड हो चुके हैं। अब देखिए किसी भी स्टॉक्स का जो पीई रेशियो होता है, हालांकि ये mutual fund में बहुत अप्रोप्रिएट आप इससे अंदाजा नहीं लगा सकते, लेकिन जो कंपनीज में इनकी होल्डिंग है उन कंपनीज के स्टॉक्स में अगर आप जाकर के देखेंगे तो पीई रेशियो बहुत ज़्यादा वहाँ पर हाई आपको दिखेगा। इसका मतलब ये है कि आप एक रुपये कमाने के लिए बहुत ज़्यादा, जैसे पीई का फुल फॉर्म आप देखेंगे तो प्रॉफिट टू अर्न रेशियो, यानी एक रुपया प्रॉफिट कमाने के लिए आप बहुत ज़्यादा यहाँ पर रिस्क ले रहे हैं, बहुत ज़्यादा महंगा शेयर खरीद रहे हैं। तो यहाँ से आपको समझ जाना चाहिए था कि ये बहुत ज़्यादा ओवर वैल्यूड ऑलरेडी हो चुका है। और शेयर मार्केट में जब भी आप किसी भी कंपनी के शेयर को खरीदते हैं तो जब पहली बार कंपनी, जैसे मान लीजिए कि भारत इलेक्ट्रॉनिक्स है या फिर एच ए एल है, तो पहली बार जब ये अपने शेयर्स को पब्लिक डोमेन में उतारती है तो उसे I P O बोलते हैं, यानी कि प्राइमरी मार्केट, जहां पर कंपनी जो है वो डायरेक्टली अपने शेयर्स को फर्स्ट ओनर को शेयर अलॉट कर रही होती है। उसके बाद जो फर्स्ट ओनर है वो सेकेंडरी मार्केट में यानी शेयर मार्केट में इस शेयर को खरीदता या बेचता है। अब होता क्या है कि जैसे आप लोग देखेंगे यूट्यूब पर या फिर कहीं भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर इस फंड को लेकर के बहुत ज़्यादा हाइप बना दी गई थी कि बहुत अच्छा रिटर्न दे रहा है और आने वाले समय में भी ये बहुत अच्छा रिटर्न बना करके देगा, जिसकी वजह से रिटेल इन्वेस्टर बिना research के यहाँ पर पैसे लगाते चले गए। अब जब जाहिर सी बात है जब ज़्यादा इनफ्लो आएगा तो उस शेयर का प्राइस क्या होगा, ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा। लेकिन क्या ये होगा कि ज़्यादा इनफ्लो आने से हमेशा शेयर का प्राइस बढ़े? नहीं, ऐसा नहीं होता है। एक छोटी सी खबर से ही ये पूरा जो बबल बना हुआ है वो धराशायी होने की संभावना रहती है, क्योंकि यहाँ पर जो अगर आप देखेंगे तो ये न्यूज़ के आधार पर ये बबल बन रहा है कि ये फंड अच्छा चला अच्छा चला इसलिए सभी लोग इसमें इनफ्लो कर रहे हैं। लेकिन मान लीजिए यहाँ से कुछ एक्चुअल में उस शेयर का प्राइस देखेंगे तो उस शेयर का प्राइस उतना थोड़ी है, उस शेयर का प्राइस बढ़ा इसलिए क्योंकि यहाँ पर डिमांड बहुत ज़्यादा है और सप्लाई एक तरीके से लिमिटेड था, इस वजह से इसका प्राइस बढ़ गया। लेकिन ये हमेशा थोड़ी होगा, ऐसा थोड़ी हो, कभी ना कभी तो ये बबल फूटेगा। और ये बबल फूटने का समय है या नहीं ये एग्जैक्टली तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन जिस प्रकार से पिछले एक महीने से इसका रिटर्न है, निश्चित तौर पर आप ये कह सकते हैं कि sectoral और thematic fund अब ये जो डिफेंस सेक्टर का है वो थोड़ा सा कंसोलिडेट हो रहा है और निश्चित तौर पर थोड़ा सा स्टेबल होने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि पिछले एक साल से लगातार इसने जो रिटर्न दिखाए हैं वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है और अब ये अपने आप को धीरे-धीरे कंसोलिडेट करने की कोशिश कर रहा है।
इसी प्रकार से अगर मैं आपको Motilal Oswal Nifty index defence fund का उदाहरण दिखाऊं तो पिछले एक महीने का अगर मैं आपको चार्ट दिखाऊं तो ये आप देख पा रहे होंगे लगभग तीन परसेंट निगेटिव में है। ये इंडेक्स फंड है। इंडेक्स फंड यानी कि सीधे तौर पर आप ये समझिए, ये डिफेंस से ओरिएंटेड जो भी स्टॉक्स होंगे सिर्फ उनमें ही पैसा यहाँ पर लगेगा, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं दो अगस्त दो हज़ार चौबीस का जो इनका एनएवी है वो नौ रुपया सत्तर पैसा है। जब ये एनएफओ लॉन्च हुआ था तो जाहिर सी बात है दस रुपये पर लॉन्च हुआ होगा और अभी ये फंड जो है वो निगेटिव रिटर्न दिखा रहा है। हालांकि अभी अगर आप देखेंगे तो सिर्फ इस फंड को एक महीने का समय हुआ है और अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर देखिए एक महीने के समय में ये पूरा निगेटिव रिटर्न शो कर रहा है। तो यहाँ पर प्रॉब्लम ये है कि इस फंड के साथ प्रॉब्लम नहीं है, या फिर अगर आप HDFC defence fund देखेंगे तो उस फंड के साथ प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम ये है कि आपका पैसा एलोकेट ही नहीं किया जा सकता दूसरे अगर आप देखेंगे सेक्टर में, क्योंकि ये एक sectoral फंड है और केवल उन्हीं कंपनीज में आपका पैसा जा सकता है जो कि डिफेंस से ओरिएंटेड हों, और डिफेंस ओरिएंटेड के अलावा किसी दूसरे सेक्टर में आपका पैसा जा ही नहीं सकता। तो भले ही ये सेक्टर परफॉर्म करे या ना करे, यहाँ पर फंड मैनेजर की मजबूरी ये है कि आपका पैसा उसी में डाले, भले वो परफॉर्म करे या ना करे। तो इसीलिए कहा जाता है कि कभी भी आप sectoral फंड में अपना पूरा पैसा ना लगाइए, क्योंकि sectoral फंड जो होता है वो जैसे मान लीजिए ये बैंकिंग हो गया, ये डिफेंस हो गया, ये इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया, ये हेल्थ केयर हो गया, तो ये अलग-अलग सेक्टर हैं। अगर आप मान लीजिए पूरा पैसा यहाँ पर डाल दे रहे हैं और ये परफॉर्म नहीं कर पा रहा है तो जाहिर सी बात है आपका पूरा रिटर्न निगेटिव तौर पर इंपैक्ट करेगा। अगर आप अपने फंड को डाइवर्सिफाई करते तो आप कुछ पैसा यहाँ लगाते, कुछ पैसा यहाँ लगाते, कुछ पैसा यहाँ लगाते, तो उस कंडीशन में क्या होता कि अगर ये परफॉर्म नहीं कर रहा है तो एटलीस्ट ये तो परफॉर्म करता, ये परफॉर्म करता, ये परफॉर्म करता, और ओवरऑल जो अगर आपका परफॉर्मेंस है वो पॉजिटिव में आता। लेकिन चूंकि आपने पूरा पैसा यहाँ पर लगाया और ये निगेटिव रिटर्न दे रहा है तो आपका पूरा पोर्टफोलियो निगेटिव में दिख रहा होगा। अब यहाँ पर आ, सवाल यह है कि हम अलग-अलग सेक्टर वाइज ही क्यों चुनें, जब हमारे पास ऐसे म्यूचुअल फंड्स हैं जो कि एक ही mutual fund में इन्वेस्ट करके आपको पूरा अक्रॉस द मार्केट डाइवर्सिफाई कर देते हैं। जैसे कि बैंकिंग का भी आपको एक्सपोजर मिल जाएगा, हेल्थ केयर का भी मिल जाएगा, इसके अलावा डिफेंस का भी मिल जाएगा, अन्य सारे सेक्टर्स का भी मिल जाएगा। और फंड मैनेजर लगातार research करके उस पोर्टफोलियो में परिवर्तन कर रहे होते हैं जो कि मोमेंटम उनको दिख रहा होता है। तो यही रिस्क होता है sectoral फंड में कि आप ने बाउंड कर दिया फंड मैनेजर को कि, कि केवल इसी आ, सेक्टर वाले फंड में आपका पैसा लगाए, जो कि परफॉर्म करे या ना करे उनकी मजबूरी हो गई है कि ये इससे बाहर नहीं निकल सकते। यहाँ पर देखिए एएमसी वाइज अगर आप देखेंगे तो उनकी गलती नहीं मानी जाएगी कि उन्होंने आ, इस प्रकार का sectoral फंड क्यों लॉन्च किया। जब जाहिर सी बात है जब उस सेक्टर के म्यूचुअल उस सेक्टर के जो स्टॉक्स हैं अगर परफॉर्म कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है कोई भी एएमसी जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमाना चाहती है, इसलिए वो इस प्रकार के फंड लाती है और लोग उसमें इंटरेस्ट भी दिखाते हैं, जो कि आपने देखा होगा पिछले एक साल में भर भर के HDFC डिफेंस फंड में लोगों ने पैसा इनफ्लो किया हुआ है। तो यहाँ पर एएमसी को दोष नहीं दिया जा सकता। यहाँ पर सबसे पहले जब आप अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करते हैं तो प्रॉपर यहाँ पर research करने की जरूरत है कि कहाँ पर आपका पैसा इन्वेस्ट होगा। केवल रिटर्न देख करके अगर आप mutual fund में या फिर स्टॉक मार्केट में आएंगे तो नो डाउट आप परेशान हो ही जाएंगे और इस प्रकार के जो आपका निगेटिव रिटर्न दिख रहा है, हो सकता है कि आपका भी पोर्टफोलियो निगेटिव में दिख रहा हो। तो अब इसका सोल्यूशन क्या है? देखिए, इस प्रकार के अगर आप ट्रैप में फंस चुके हैं तो अभी देखिए ये डिफेंस सेक्टर जो है इसमें अगर आप यूनियन बजट 2024 देखेंगे तो इसमें नो डाउट फंड थोड़ा सा ज़्यादा एलोकेट किया गया, लेकिन वो उस लिमिट तक नहीं किया गया जितना होना चाहिए था। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो थोड़ा सा यूनियन बजट का भी इंपैक्ट पड़ा और साथ ही साथ आपको ये भी देखना है कि जो sectoral फंड है, जो डिफेंस वाला, इसका अगर आप देखेंगे तो मैन्युफैक्चरिंग इसका कंजम्पशन कहाँ कहाँ होगा। जाहिर सी बात है जो डिफेंस से संबंधित ऑक्यूपेशन होंगे वहाँ पर ही इनका प्रोडक्शन और उसका खपत हो सकता है। जैसे अगर मैं आपको बताऊं, एक टूथपेस्ट बनाने वाली कंपनी है तो उसका खपत कहाँ होगा? प्रत्येक व्यक्ति टूथपेस्ट का यूज सुबह शाम करेगा ही करेगा। तो उस कंडीशन में क्या होगा, उस कंडीशन में उसका कंजम्पशन ज़्यादा है। लेकिन डिफेंस सेक्टर वाले में चूंकि यहाँ पर कंजम्पशन कम है, क्योंकि आर्मी या फिर इससे रिलेटेड जहाँ पर उस यंत्र की उपयोगिता होगी वहीं पर तो उसकी केवल उपयोगिता होगी। और वहीं वहाँ पर अगर आप देखेंगे जैसे कि हमारा जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट होता है डिफेंस को लेकर के, वो हम आयात ज़्यादा करते हैं और निर्यात कम करते हैं, तो यहाँ पर हमारा कंजम्पशन जो है वो लिमिटेड है। तो उस हिसाब से भी देखेंगे तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा ओवर वैल्यूड हो चुके थे ये सारे स्टॉक्स, जिसकी वजह से ये अब निगेटिव रिटर्न देने लगा है। हालांकि निगेटिव रिटर्न भविष्य में देगा या नहीं देगा, क्योंकि इस प्रकार के sectoral फंड्स जो होते हैं कई बार देखा गया है कि सालों साल तक बिल्कुल स्टक हो जाते हैं, बिल्कुल परफॉर्मेंस आता ही नहीं है इनका। तो देखिए ये हो सकता है कि आने वाले छः महीने एक साल तक ये आपको निगेटिव रिटर्न देखने को मिले, क्योंकि साल भर में अगर कोई फंड आपको सौ परसेंट का रिटर्न दे रहा है तो निश्चित तौर पर कभी ना कभी तो ये फंड थोड़ा सा स्टेबल होने की कोशिश करेगा, और वहीं स्टेबिलिटी अभी इस समय ये फंड कम या फिर ये सेक्टर कहीं ना कहीं अचीव करने की कोशिश कर रहा है। तो आने वाले छः महीने एक साल तक अगर आपको रिटर्न ना दे तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर आप इतना रिस्क लिए हैं तो जाहिर सी बात है इन सभी चीज़ों को पहले से अवेयर होंगे और थोड़ा सा टाइम पीरियड आपको देना होगा, कम से कम तीन चार साल पाँच साल आप यहाँ पर होल्ड कर सकते हैं। क्योंकि अगर आप अपना पैसा यहाँ से निकालते हैं तो नो डाउट लॉस जो होगा वो आप खुद बुक कर रहे हैं, तो आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, आपके फंड मैनेजर के पास कोई ऑप्शन नहीं है, क्योंकि आपने लिमिट कर दिया है कि sectoral में ही आपका पैसा रोटेट होगा। भले ही उस सेक्टर के अलग-अलग कंपनीज में ये अपनी होल्डिंग्स को बढ़ा सकते हैं या फिर घटा सकते हैं, लेकिन उस सेक्टर के बाहर नहीं जा सकते। इस वजह से आ, कुछ भी नहीं किया जा सकता, ना तो आपके बिहाफ पर और ना ही फंड मैनेजर के बिहाफ पर। जब ये सेक्टर फिर से चलेगा तभी आपका पैसा वहाँ पर पॉजिटिव में दिख रहा होगा। तो यहाँ पर अगर आपके पास कहें तो कोई ऑप्शन नहीं है अपने फंड को होल्ड करने के अलावा, क्योंकि अगर यहाँ से आप निकलते हैं तो नो डाउट आपका पैसा निगेटिव में शो हो रहा होगा और आप निगेटिव में ही अपने पैसे को निकाल रहे होंगे। तो टाइम देने के अलावा कोई ऑप्शन ही नहीं है। तो आप कम से कम तीन साल, चार साल, पाँच साल होल्ड करके रखिए और उसके बाद से ये फंड आपको एक बार मौका जरूर देगा एग्जिट करने के लिए, और अगर आप एग्जिट करना चाहते हैं तो उस समय आप एग्जिट कर सकते हैं। दोस्तों, sectoral फंड से रिलेटेड जो भी मन में डाउट थे आपके, उम्मीद करता हूँ क्लियर हो गए होंगे। बावजूद इसके अगर आपका कोई प्रश्न रह जाता है तो comment के माध्यम से पूछ सकते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा comment के माध्यम से जरूर बताइएगा और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।